एक बहुत बड़े जंगल के पास एक गांव था। उस जंगल में एक बड़ा राक्षस रहने लगा। वह उन्हें गांव वालों के जानवरों को मारकर खा लेता था और उन्हें परेशान करता था। एक बार तो भोजन ना मिलने की वजह से उसने एक आदमी को ही मार डाला। गांव वाले उस राक्षस से बहुत परेशान थे। राक्षस ने गांव वालों के सामने एक शर्त रखी कि अगर वो सब हर रोज उसके भरपेट खाने का प्रबंध करते हैं तो वह उन्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और इस तरह हर दिन गांव का एक व्यक्ति उसके भरपेट भोजन का प्रबंध करता। गरीब लल्लू भी इसी गांव में अपनी पत्नी सुमन और बेटा डमरू के साथ रहता था। इस समस्या के सुझाव के लिए गांव के सभी व्यक्ति उस गांव के मुखिया के पास इकट्ठा होते हैं। उनमें से एक व्यक्ति कहता है, मैं और सुखी राम उस राक्षस के लिए भरपेट भोजन लेकर गए थे, लेकिन उस भोजन से उस राक्षस का पेट नहीं भरा और वह क्रोधित हो गया। हमने उससे काफ़ी विनती की कि हम उसके लिए और भोजन लेकर आएंगे, लेकिन वह नहीं माना और सुखी राम को मार दिया। इस तरह कब तक चलता रहेगा मुखिया जी? मुखिया कहता है, देखो, राक्षस ने तो पहले ही कहा था कि उसे भरपेट भोजन हर दिन चाहिए। हमारी भलाई इसी में है कि हम उसे हर रोज भरपेट भोजन दें। लल्लू, कल राक्षस के लिए भरपेट भोजन ले जाने की तुम्हारी बारी है। हम सबने अपनी अपनी बारी से उस राक्षस का पेट भरकर तुम्हारी और तुम्हारे परिवार की रक्षा की है और अब तुम हमारी रक्षा करो। लल्लू के पास कोई उपाय नहीं था, इसलिए उसने मुखिया के सामने हाँ कह दिया और घर वापस लौट आया। उसने अपनी पत्नी से कहा, सुनो, घर में जितना भी खाना है वह सब इकट्ठा कर दो। आज दोपहर को ही राक्षस के पास लेकर जाना है। लल्लू की पत्नी अंदर रसोई में जाती है और सारे बर्तनों को खंगालती है, लेकिन उसे थोड़े से चावल और सत्तू ही मिलते हैं। वह उदास चेहरा लेकर लल्लू के पास आती है और कहती है, घर में तो खाने के लिए कुछ भी नहीं है, केवल थोड़े से चावल और सत्तू बचा है। इससे इस राक्षस का क्या होगा? लल्लू कहता है, पता नहीं, लेकिन तुम इसी से कोई स्वादिष्ट व्यंजन बना दो।
लल्लू की पत्नी सुझाव देते हुए कहती है, देखो, इतने भोजन से उस राक्षस का पेट भी नहीं भरेगा। तुम एक काम करो, गांव वालों से अनाज और खाने की विनती करो, हो सकता है कोई ना कोई हमारी मदद कर दे। लल्लू कहता है, इस समय भगवान के सिवाय हमारी कोई मदद नहीं कर सकता। तभी लल्लू का बेटा कमरे में प्रवेश करता है और कहता है, पापा पापा, मेरा दोस्त कह रहा था कि आज वह मोटा राक्षस आपको खा जाएगा, क्या यह सच है? लल्लू की पत्नी कहती है, हाँ हाँ, डमरू सही कह रहा है, क्या पता पेट ना भरने की वजह से वह तुम पर ही आक्रमण कर दे। आप खाना लेकर नहीं जाएंगे। लल्लू कहता है, इतने दिनों तक गांव वालों ने अपनी अपनी बारी पर राक्षस को खाना खिलाकर मेरी और मेरे परिवार की रक्षा की है। अगर मैं अपनी बारी से मुंह मोड़ लेता हूं तो यह तो बहुत बड़ा अन्याय होगा। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। भले ही वह राक्षस मुझे ही क्यों ना खा ले, लेकिन मैं खाना तो लेकर जाऊंगा। लल्लू की पत्नी उदास होते हुए कहती है, हे भगवान, यह कैसी विपदा आन पड़ी है। तभी डमरू वहां से भागकर जाता है और भगवान की मूर्ति के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो जाता है। हे भगवान, मेरे पिताजी की रक्षा कीजिए और उस मोटे काले राक्षस को यहां से हमेशा के लिए भगा दीजिए। नन्हे डमरू की ऐसी भक्ति और साहस देखकर लल्लू और सुमन की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वे दोनों भागकर डमरू को गले लगा लेते हैं। लल्लू एक संदूक में से एक पुराना सा डिब्बा निकालता है। सुमन कहती है, यह क्या? लल्लू बोला, पता नहीं यह डब्बा मुझे मेरे पिताजी ने अंतिम समय में दिया था और उनको उनके पिताजी ने। मेरे दादाजी सिद्ध योगी थे। मेरे पिताजी ने यही कहा था कि इस डब्बे को तभी खोलना जब तुम पर कोई विपदा आ जाए, वरना इसे भूल जाना। सुमन कहती है, आज आपके प्राणों पर संकट छाया हुआ है, इससे बड़ी विपदा और क्या हो सकती है। चलिए इसे खोलते हैं। लल्लू उस डब्बे को खोलता है तो उसमें से एक पुरानी अंगूठी और एक कोरा कागज निकलता है। सुमन हाथ में कोरा कागज लेते हुए कहती है, यह क्या, इतनी पुरानी अंगूठी और कोरा कागज? लल्लू कहता है, दादाजी ने पिताजी को यह अंगूठी और कागज क्यों दिया होगा? ऐसा क्या है इनमें?
सुमन कहती है, पता नहीं, लेकिन यह बुजुर्गों का आशीर्वाद है, इसे अपने पास ही रखना। लल्लू उस अंगूठी को पहन लेता है और राक्षस के पास जाने के लिए तैयार हो जाता है। सुमन उसे एक पुराना थैला देती है। लल्लू कहता है, पता नहीं मैं जीवित लौटूंगा या नहीं, मेरी प्रतीक्षा मत करना, अपना और डमरू का ध्यान रखना। चलो मैं चलता हूं। वही थैला लिए लल्लू दूर जंगल में पहुंच गया। तभी एक भयानक आवाज सुनाई दी, आ गए तुम। और लल्लू के सामने धूल मिट्टी और पत्तों से बनी वायु की गोल आकृति अचानक रुक गई और उसमें से वह भयानक राक्षस प्रकट होता है। उसी पल उस राक्षस ने एक पेड़ खिलौने की तरह उखाड़ फेंका और जोर जोर से हंसने लगा। हा हा हा, मुझे बहुत जोर की भूख लगी है, जल्दी से मेरा भोजन लाओ, मैं कब से भूख से तड़पा जा रहा हूं। लल्लू उसी वक्त अपने थैले में से उसी थोड़े बहुत भोजन को निकालता है जो वह घर से लेकर आया था। राक्षस कहता है, जल्दी लाओ, मुझे बहुत तेज भूख लगी है, नहीं तो मैं तुम्हें ही खा जाऊंगा। लल्लू कहता है, मेरे पास बस इतना ही भोजन है। राक्षस कहता है, बस इतना ही है? तुम उपहास तो नहीं कर रहे? इससे तो चींटी का भी पेट नहीं भरेगा। कुछ भी हो जाए मुझे भरपेट भोजन चाहिए, नहीं तो। लल्लू जोर जोर से रोने लगा। तभी राक्षस ने लल्लू को एक खिलौने की तरह एक हाथ से उठाकर अपने दूसरे हथेली पर रख लिया। राक्षस बोला, रोज रोज घास फूस खाकर मैं ऊब चुका हूं, आज मैं मांसाहार करूंगा। लल्लू बोला, छोड़ दो मुझे, हे भगवान मुझे बचाओ। राक्षस हंसता है, क्या कहा भगवान? यहां तुम्हें बचाने वाला कोई नहीं आएगा, तुम्हारा भगवान भी मुझसे डर रहा है। चलो मैं तुम्हें एक शर्त पर छोड़ सकता हूं, तुम नाच कर मेरा मन बहलाओ, अगर मैं खुश हो गया तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। लल्लू उस राक्षस की हथेली पर ही रोते हुए नाचने लगा। वह अपने दोनों हाथ ऊपर करते हुए नाच ही रहा था, तभी राक्षस उसे गेंद की तरह हाथ में ही उछालने लगा। राक्षस बोला, मैं तुम्हें कच्चा खाऊं या पक्का? चलो मैं तुम्हें पकाकर ही खाता हूं।
लल्लू जोर जोर से रोने लगा और उसके आंसू की एक बूंद उसकी अंगूठी पर जा गिरी। बूंद का अंगूठी पर गिरते ही अंगूठी में से एक तेज रोशनी प्रकट हुई और वह लल्लू के अंदर समा गई और लल्लू अदृश्य हो गया। राक्षस बोला, कपटी छल करता है, तो क्या सोचता है तू बच जाएगा? मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। लल्लू इस समय चींटी से भी छोटे आकार में आ जाता है। राक्षस उसे पकड़ने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन लल्लू कभी उसकी उंगलियों के बीच से होते हुए उसकी हथेली के ऊपर और कभी इधर उधर चक्कर काटता है, लेकिन हाथ नहीं आता। हार थक कर राक्षस वहीं बैठ जाता है। लल्लू कहता है, तुम इस तरह नहीं बैठ सकते, आओ और मेरा मुकाबला करो। वह भाग कर आता है और राक्षस के घुटने के बराबर चढ़ जाता है। राक्षस हारा थका हुआ होता है, इसलिए उसे गुस्सा आ जाता है और वह वापस खड़ा हो जाता है। इस बार लल्लू अपना रूप राक्षस के बराबर कर लेता है और उसे तेज धक्का मारता है, जिससे राक्षस बहुत दूर जाकर गिरता है। राक्षस कहता है, अब तू बच मेरे प्रहार से। राक्षस तेजी से भागते हुए लल्लू की ओर आता है, लेकिन लल्लू राक्षस से भी विराट रूप धारण कर लेता है और कहता है, नीचे क्या देख रहे हो, ऊपर देखो। राक्षस ऊपर देखता है और कहता है, कौन हो तुम और मुझे क्रोधित क्यों कर रहे हो? लल्लू कहता है, इतना घमंड, और हंसने लगता है। उसकी हंसी पूरे जंगल में गूंज उठती है। उसकी आवाज इतनी तेज थी कि राक्षस भी अपने कानों को बंद कर लेता है और कहता है, बंद करो हंसना। लल्लू हंसते हुए उसे गुदगुदाने लगता है, सुन, अब अपनी आवाज को सुन। गुदगुदी के कारण राक्षस भी हंसने लगा। तभी लल्लू ने राक्षस को अपनी एक हथेली से उठाया और हवा में फेंक दिया। राक्षस हवा में इधर उधर गोल गोल घूमने लगा। तभी राक्षस हंसते हुए बोला, हा हा हा, मुझे ना तो कोई धरती पर मार सकता है और ना ही आकाश में, और अब मैं तुम्हें मजा चखाऊंगा। मैंने सोचा तुम्हें एक मौका दिया जाए, लेकिन अब तो वह भी व्यर्थ है। राक्षस बोला, अगर तुम मुझे पांच मिनट के अंदर अंदर नहीं मार पाए तो मैं तुम्हें मारकर खा जाऊंगा। यह मेरा वरदान है, अब आ जाओ। लल्लू ने अपना रूप और भी विराट कर लिया और उसे पकड़ने के लिए दौड़ पड़ा।
थोड़ी दूर तक भागने के बाद लल्लू उस राक्षस को पकड़ लेता है और दोबारा से हवा में उछाल देता है। राक्षस हवा में उड़ते हुए वापस जमीन पर गिरता है और राख का ढेर बन जाता है। तभी वापस लल्लू के शरीर से वह तेज रोशनी निकलती है और अंगूठी में समा जाती है और लल्लू वापस अपने पहले वाले रूप में आ जाता है। लल्लू कहता है, अरे यह क्या, यह मुझे क्या हो गया था और वह राक्षस कहाँ है? अरे यह तो राख का ढेर हो चुका है, पता नहीं मुझमें इतनी ताकत कहाँ से आ गई थी। हे भगवान, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लल्लू अपना भोजन समेट कर वापस घर के लिए रवाना हो जाता है। घर पहुंचने के बाद उसकी पत्नी बहुत खुश होती है और कहती है, हे भगवान, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरे पति की रक्षा की, नहीं तो वह राक्षस पता नहीं मेरे पति के साथ क्या करता। लल्लू कहता है, खुद मुझे भी नहीं पता कि मैंने उस राक्षस का सामना कैसे किया, पता नहीं मेरे अंदर कौन सी शक्ति आ गई थी। तभी डमरू अपने माता पिता को आवाज लगाते हुए कहता है, माँ, पिताजी, यहाँ आइए। सुमन कहती है, यह तो वही कोरा कागज है जो अंगूठी के साथ इस डब्बे में निकला था। डमरू कहता है, इस कागज पर कुछ लिखा हुआ है। लल्लू कहता है, अरे नहीं, यह तो केवल कोरा कागज है। तभी डमरू उस कागज को जलते हुए मोमबत्ती के पास लेकर जाता है तो उस पर लिखे हुए शब्द उभर आते हैं। लल्लू उन्हें ध्यान से पढ़ता है। उस पर लिखा था, यह एक जादुई अंगूठी है, यह किसी भी नकारात्मकता को मिटा सकती है, लेकिन इस अंगूठी की शक्ति का प्रयोग केवल एक ही बार किया जा सकता है। इसके बाद इसे एक नदी में बहा दिया जाए। धन्यवाद इस अंगूठी का, चलो अब हम इसे नदी में बहाकर आते हैं। लल्लू और सुमन और डमरू तीनों एक नदी के पास जाते हैं और उस अंगूठी को नदी में बहा देते हैं।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।